हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी रेसिपी है chicken soup की। अभी सर्दियों का मौसम चल रहा है तो आप सिंपल और आसान तरीक़ा से इसे घर में बनाकर पी सकते हैं। सूप बनाने के लिए मैंने गैस में कढ़ाई चढ़ा दिया है। अब हम इसमें डाल रहे हैं दो गिलास पानी। फिर हम इसमें डाल रहे हैं डेढ़ सौ ग्राम बड़े पीस में कटे हुए चिकन। अब हम इसको ढक देंगे और ढककर पकने देंगे। अब हम एक जार में डाल रहे हैं नौ से दस पीस लहसुन और एक इंच बारीक कटा अदरक और ये एक हरी मिर्च, एक छोटा प्याज कटा हुआ, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च डालकर ढक्कन लगाकर ग्राइंड कर लेंगे। मैंने चिकन को लो फ्लेम में पकने के लिए छोड़ दिया था। अब हम इसमें ये ग्राइंड किया हुआ मसाला भी डाल देंगे। अब डाल रहे हैं चार पीस हरी इलायची। इलायची का मुंह खोलकर डालना है। और ये तीन से चार छोटे टुकड़े दालचीनी के। अच्छी फ्लेवर के लिए इसमें डाल रहे थोड़ा सा हरा धनिया। अब हम इसे एक बार चला लेंगे और गैस का आंच मीडियम कर देंगे और ढककर पकने देंगे। इसको पकते हुए आठ मिनट हो गया है। अब हम इसे गैस से नीचे उतार लेंगे और एक छलनी से छान लेंगे। अब हम छलनी से सारे चिकन पीस को अलग एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम छलनी में ये मसाले हैं उसे चम्मच से मसल लेंगे ताकि इसमें जो चिकन का पानी हो अच्छी तरह से बॉल में निकल जाए। अब हम चिकन को हाथ से ही तोड़कर इसके रेसे अलग करेंगे। अब हम कढ़ाई में डाल रहे हैं एक बड़ा चम्मच घी। आप घी के जगह में बटर भी डाल सकते हैं। फिर हम इसमें ये चिकन वाला पानी डाल देंगे। अब इसमें डाल रहे हैं एक गिलास पानी। फिर इसमें ये चिकन डाल देंगे। अब डालेंगे टेस्ट के मुताबिक नमक। अब डालेंगे एक चौथाई चम्मच विनेगर। अब एक कटोरी में डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका घोल बना लेंगे। अब इस घोल को धीरे धीरे करके सूप में डालेंगे और लगातार चलाते रहेंगे। अब इसमें डाल रहे हैं एक चौथाई चम्मच सोया सॉस। अब सोया सॉस को चलाते हुए सूप में मिक्स करेंगे और दो मिनट के लिए तेज़ आंच में इसे पकाएंगे। सूप को पकते हुए दो मिनट हो गया है तो हम इसमें डाल रहे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा प्याज और प्याज को मिक्स करेंगे और इसे गैस से नीचे उतार लेंगे। ये सूप अब बनकर तैयार है।
अब हम ये गर्मा गर्म chicken soup को एक बाउल में निकाल लेंगे। अब ये chicken soup पीने के लिए तैयार है। आप इस सूप को खुद पिए, अपने फैमिली को पिलाएं। अगर आपको हमारी ये chicken soup की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.